नमस्कार दोस्तों, आज हम अपनी इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे Railway Group D 2021 एग्जाम के लिए। ये सभी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होंगे जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। ये सभी क्वेश्चन जनरल साइंस से रिलेटेड होंगे। जो भी साइंस के क्वेश्चंस होते हैं उनके ऊपर आज हमने इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये सभी रिपीटेड क्वेश्चंस होंगे जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। जो ग्रुप डी का एग्जाम होता है उसमें ट्वेंटी क्वेश्चन जो होते हैं वो अलग से जनरल साइंस के ऊपर पूछे जाते हैं, इसलिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी आपके Group-D Exam के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है what is the study of fungi called. तो स्टडी ऑफ फंगाई जो होता है उसको क्या कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा माइकोलॉजी। तो माइकोलॉजी जो होता है इसको कहा जाता है study of fungi. Study of virus की पूछी जाए तो स्टडी ऑफ वायरस को कहा जाता है वायरोलॉजी। स्टडी ऑफ एनिमल को कहा जाता है जूलॉजी और स्टडी ऑफ बर्ड को कहा जाता है ऑर्निथोलॉजी। तो स्टडी जो होती है ये काफी पूछी जाती है एग्जाम्स में, आपको एग्जाम में स्टडी के ऊपर क्वेश्चन जरूर मिलेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, what is the SI unit of pressure. तो प्रेशर जो होता है उसकी एसआई यूनिट क्या होती है? अब आपको पता होगा कि एसआई यूनिट के ऊपर भी ज्यादातर हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन पूछा जाता है। तो एसआई यूनिट की जो सेपरेट वीडियो रहेगी वो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। जितने भी टॉपिक्स होते हैं सबकी सेपरेट वीडियो हमने आपको प्रोवाइड कराई है, तो उनको आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या फिर उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कराया गया है। तो प्रेशर की एसआई यूनिट क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पास्कल। पास्कल जो होती है ये एसआई यूनिट रहती है प्रेशर की। Water can be separated from alcohol water mixture by. तो अल्कोहल वाटर का जो मिक्सचर होता है उसमें से जो पानी होता है उसको अल्कोहल से अलग कैसे किया जा सकता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा डिस्टिलेशन। तो डिस्टिलेशन जो होता है ये एक प्रोसेस होता है जिसमें अल्कोहल वाटर में से वाटर को और अल्कोहल को दोनों को अलग अलग सेपरेट किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which instrument is used to measure pressure difference. तो आपको एक ही टॉपिक और रहेगा जो कि आपको जरूर स्टडी करना है, जो कि रहेगा इंस्ट्रूमेंट्स और डिवाइसेस। जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स और डिवाइसेस होते हैं जो कि मेजर करने के लिए यूज करे जाते हैं उनको आप जरूर पढ़ें, उनकी भी सेपरेट वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिलेगी, आप उसको जरूर देखें। तो प्रेशर डिफरेंस जो होता है उसको नापने के लिए कौन से इंस्ट्रूमेंट या फिर डिवाइस का यूज करा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा टैकियोमीटर। टैकियोमीटर या फिर टैकीमीटर भी बोला जाता है, आपको टैकीमीटर के नाम से भी मिल जाता है, ये दोनों एक ही रहेंगे। टैकियोमीटर और टैकीमीटर जो होंगे ये इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिनकी मदद से प्रेशर डिफरेंस को नापा जाता है। Hygrophobia disease is caused by. तो हाइग्रोफोबिया डिसीज जो होती है, हाइग्रोफोबिया डिसीज जो होती है ये रिलेटेड होती है रेबीज से। जो डॉग बाइट होता है उससे रिलेटेड रहती है हाइग्रोफोबिया डिसीज। तो ये किस चीज की वजह से होती है? तो डॉग बाइट जो होती है वो किससे रिलेटेड रहेगी? तो हमारा आंसर हो जाएगा वायरस। अगर कोई कुत्ता जो होता है, अगर कोई डॉग जो होता है, अगर वो बाइट करता है, रेबीज जो होती है ये एक वायरल डिसीज होती है क्योंकि ये वायरस से फैलती है। तो हाइग्रोफोबिया डिसीज जो रहेगी ये वायरस से रिलेटेड रहती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who is known as the inventor of batteries. तो एक इन्वेंशन और डिस्कवरीज, फिर ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा आपके Group-D Exam के लिए। हम आपको टॉपिक वाइज क्वेश्चंस तैयार करते चल रहे हैं जिससे कि आपके जो भी टॉपिक्स एग्जाम में पूछे जाते हैं आप उनको अच्छी तरीके से तैयार करें। तो बैटरीज जो होती हैं उनकी जो इन्वेंशन करी गई थी, खोज करी गई थी, ये किसके द्वारा करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा वोल्ट। वोल्टा वोल्टा जो है इनके द्वारा खोज करी गई है, इन्वेंशन करी गई थी बैटरी की। 1800 में इन्होंने इन्वेंशन करी थी बैटरी की। अगर आपसे ये पूछा जाए कि बैटरी जो नाम दिया गया था वो किसके द्वारा दिया गया था, तो बेंजामिन फ्रैंकलिन जो रहते हैं उनके द्वारा नाम दिया गया था बैटरी को 1749 में। लेकिन जो इन्वेंशन करी गई थी बैटरी की वो वोल्टा के द्वारा करी गई थी 1800 में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Turmeric is obtained from which part of the plant. तो टर्मरिक जो होती है, हल्दी जो होती है, वो प्लांट के कौन से पार्ट से हम ऑब्टेन करते हैं, उसको निकालते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा स्टेम। तो स्टेम जो होती है, जो पेड़ की स्टेम होती है, प्लांट की जो स्टेम होती है, उससे हल्दी जो होती है उसका फॉर्मेशन होता है। तो ये क्वेश्चन भी काफी एग्जाम में रिपीट होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Coil of the heater is made up of. तो कॉइल जो होता है, जो हीटर्स होते हैं उसमें जो कॉइल लगा होता है, जो रेड हो जाता है, जो इलेक्ट्रिसिटी की वजह से हीट होके आपको हीट प्रोवाइड कराता है, तो वो जो कॉइल होता है जो हीट प्रोवाइड कराता है वो किस चीज का बना होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नाइक्रोम। नाइक्रोम का बना होता है हीटर का कॉइल, जो कि हीट होके आपको हीट रिलीज करता है। और ये जो होता है इसका मेल्टिंग पॉइंट काफी हाई होता है, इसलिए इसको यूज करा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which device is used to measure radioactivity. Radioactivity को नापने के लिए, मेजर करने के लिए कौन सी डिवाइस या फिर इंस्ट्रूमेंट का यूज करा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जीएम काउंटर। काफी फेमस क्वेश्चन रहता है, इंपॉर्टेंट रहता है। गीगर मुलर काउंटर जो होता है उसके द्वारा मेजर करा जाता है, नापा जाता है रेडियो एक्टिविटी को। Which one of the following is used in the preservation of food stuff. तो फूड स्टफ जो होता है, जो हमारे खाने पीने के सामान होते हैं, उसमें कौन सा सब्सटेंस होता है जो कि प्रेजेंट होता है, जो कि खाना जो होता है उसके जो टाइम होता है, जो उसकी लाइफ साइकिल होती है, उसको खराब होने से बचाता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा सोडियम बेंजोएट। सोडियम बेंजोएट जो होता है ये यूज करा जाता है प्रिजर्वेशन के लिए फूड स्टफ में। जो फूड होता है, जो हमारा खाना होता है, उसको खाने को खराब होने से बचाने के लिए जो सोडियम बेंजोएट होता है, इस सब्सटेंस को यूज करा जाता है फूड स्टफ्स में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the chemical formula of bleaching powder. अब केमिकल फॉर्मूला और केमिकल नेम, एक ये इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है Group-D Exam के लिए। तो ब्लीचिंग पाउडर जो होता है उसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है, काफी बार डिस्कस कर चुके हैं। केमिकल फॉर्मूला और केमिकल नेम की सेपरेट वीडियो भी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। तो ब्लीचिंग पाउडर का जो केमिकल नेम होता है वो रहेगा C A C L O two. C A C L O two जो होता है ये केमिकल फॉर्मूला रहेगा ब्लीचिंग पाउडर का।
Which vitamin in our body manufactures most rapidly? तो सबसे तेज जो कौन सा विटामिन होता है हमारी बॉडी में जो कि बनता है, सबसे तेज स्पीड में कौन सा विटामिन हमारी बॉडी में फॉर्म होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विटामिन डी। विटामिन डी जो होता है ये सनलाइट से मिलता है, तो ये काफी तेज फॉर्म होता है बाकी विटामिन के मुताबिक, सबसे ज्यादा तेज स्पीड होती है विटामिन डी की बनने की। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the atomic number of silicon? Silicon जो होता है इसका सिंबल क्या होता है? तो एस आई जो होता है ये सिलिकॉन का सिंबल रहता है। एटॉमिक नंबर क्या होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 14। 14 जो होता है ये एटॉमिक नंबर होता है सिलिकॉन का। एटॉमिक नंबर पूछा जाता है, और जो जैसे आपको नाम दिया जाता है सिलिकॉन, तो इसका जो सिंबल होता है, सिंबल भी काफी पूछे जाते हैं, जैसे एस आई जो रहेगा वो सिलिकॉन का सिंबल होता है। तो इस टाइप के जो सिंबल्स होते हैं वो आप जरूर स्टडी करें, उसके ऊपर भी क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the pH level of human blood? तो ह्यूमन ब्लड जो होता है, हमारा जो खून होता है, उसका पीएच लेवल कितना होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 7.4। अप्रोक्स जो अगर पीएच लेवल की बात करी जाए वो 7.4 होता है। अगर आपको 7.3 ऑप्शन में मिला है या 7.4 के आपको जो भी करीब मिला है, अगर आपको 7.4 ऑप्शन में नहीं है, इसके करीब जो भी आपका ऑप्शन होगा वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Atomic theory of matter was given by whom? तो जितनी भी थ्योरीज दी गई हैं वो किसके द्वारा दी गई हैं ये आपको पता होना चाहिए। तो एटॉमिक थ्योरी ऑफ मैटर जो दी गई थी ये किसके द्वारा दी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा डेल्टन। डेल्टन जो है इनके द्वारा दी गई थी atomic theory of matter. When is international workers day observed? तो ये डे का एक गलत क्वेश्चन डल गया है, साइंस से रिलेटेड नहीं रहेगा। तो इंटरनेशनल वर्कर्स डे कब होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1 मई। हर साल 1 मई को ऑब्जर्व किया जाता है इंटरनेशनल वर्कर्स डे को। ये आपको पता होगा, जो हमने कल की वीडियो बनाई थी उसमें ये क्वेश्चन हमने डिस्कस करा था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the velocity of sound in air? तो वेलोसिटी जो होती है साउंड की एयर में वो कितनी होती है? तो ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा 332 मीटर पर सेकंड। 332 मीटर पर सेकंड जो होती है ये वेलोसिटी होती है साउंड की एयर में। साउंड की वेलोसिटी जो होती है हवा में, जो एयर में होती है, वो होती है 332 metre per second. What is the SI unit of electromagnetic induction? तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन जो होता है, जिसको कि ईएमआई के नाम से भी जाना जाता है, इसकी एसआई यूनिट क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा टेस्ला। टेस्ला जो होती है ये एसआई यूनिट होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की। Red colour in tomato is due to the presence of. तो टमाटर जो होते हैं उनका जो कलर होता है वो रेड होता है, तो किस चीज की प्रेजेंस की वजह से टमाटर का कलर लाल होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लाइकोपिन। लाइकोपिन जो होता है इसकी प्रेजेंस की वजह से जो टमाटर होते हैं इनका कलर जो होता है वो रेड होता है। अब लाइकोपिन जो होते हैं ये क्या होते हैं? तो ये जो होता है रेड कलर जो होता है ये कैरोटिनिन की वजह से होता है। कैरोटिनिन जो होता है उसका एक पार्ट होता है लाइकोपिनिन, जिसकी वजह से रेड कलर जो होता है वो होता है टमाटर का। अब अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो प्लांट होते हैं उनकी जो लीव्स होती हैं उनका जो कलर होता है वो ग्रीन क्यों होता है, तो क्लोरोफिल जो होता है उसकी प्रेजेंस की वजह से ग्रीन कलर होता है प्लांट लीव्स का। अगर टमाटर की बात करी जाए तो अगर आपने कच्चा टमाटर देखा होगा तो वो भी ग्रीन कलर का होता है, तो वो किस वजह से होता है? तो वो भी होता है क्लोरोफिल की वजह से। क्लोरोफिल की प्रेजेंस की वजह से ग्रीन कलर भी होता है टमाटर का। लेकिन जब क्लोरोफिल जब होता है वो टूटने लगता है तो उसके बाद जो कैरोटिन होता है उसकी फॉर्मेशन होती है और फिर लाइकोपिनिन जो होता है वो उसमें प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से टमाटर जो होता है वो रेड कलर का कन्वर्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the study of algae called? Study of algae को किस नाम से जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा फाइकोलॉजी। फाइकोलॉजी जो होता है ये बोला जाता है स्टडी ऑफ एल्गाई को। हमने आ, अभी हमने अभी पहले क्वेश्चन में डिस्कस करी थी तीन से चार स्टडी ऑफ, तो स्टडी ऑफ एल्गाई भी आप उसको ऐड कर लें उसमें, जिसको कि फाइकोलॉजी बोला जाता है। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। ऊपर आई बटन पर क्लिक करके हमने जितनी भी प्लेलिस्ट तैयार करी है आपके एग्जाम्स के लिए जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगी, आप उनको ज़रूर देखें, उनसे आपको काफ़ी मदद मिलेगी। साथ ही उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कराया गया है। और दोस्तों जो Railway Group-D का ये हम साइंस का पार्ट डिस्कस कर रहे हैं, इसकी हमने एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना दी है जिसमें आपको साइंस रिलेटेड जो वीडियोज़ रहेंगी Group-D Exam के लिए वो आपको अलग से प्रोवाइड कराई जाएंगी। तो आप उस प्लेलिस्ट को भी ज़रूर देखें, उसमें बार बार उसको देखते रहें जिससे कि आपको क्वेश्चन सारे अच्छी तरीके से तैयार हो जाएं। धन्यवाद दोस्तों।